Coding dot com. इस लेक्चर में हम बात करेंगे AI रिग्रेशन के बारे में। Regressions क्या होता है और एक जगह के अंदर किस तरीके से कौन से रिग्रेशन यूज़ होते हैं। तो पहली चीज़ आती है AI रिग्रेशन होते क्या है। रिग्रेशन जो है किसी एक वेरिएबल का बाकी वेरिएबल्स के साथ, किसी दूसरे वेरिएबल्स के साथ क्या रिलेशन है वो बताने के लिए यूज़ होती है, वो डिटरमाइन करने के लिए यूज़ होती है। ठीक है, इस ये जो प्रोसेस होता है उसे रिग्रेशन बोलते हैं। AI के अंदर यूज़ होती है ए लीनियर रिग्रेशन। तो अब स्टैटिस्टिक्स के अंदर क्या होता है, जो लीनियर रिग्रेशन है वो एक ऐसी अप्रोच है मॉडलिंग के लिए जिसमें क्या है, किसी कोई भी वेरिएबल के बीच में, कोई भी दो वेरिएबल्स के बीच में जो भी रिलेशन है उसे लीनियर फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाए। ठीक है, लीनियर रिलेशनशिप जब रिप्रेजेंट किया जाता है, एक रिलेशनशिप को लीनियर फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है तो वो हो जाती है लीनियर रिग्रेशन। ये है स्टैटिस्टिक्स के अंदर। और AI के अंदर क्या होता है, जो लीनियर रिग्रेशन है वो है एक तरह का सुपरवाइज्ड मशीन लर्निंग एल्गोरिथम होता है। ठीक है, तो इसके बारे में और जानते हैं, चलिए आगे चलते हैं। तो आता है सबसे पहले आती है प्रेडिक्टिंग वैल्यूज़। ठीक है, प्रेडिक्टिंग वैल्यूज़ का क्या मतलब है कि ये जैसे मान के चलिए बहुत सारा डेटा स्कैटर्ड है, स्कैटर प्लॉट के अंदर क्या है, स्कैटर प्लॉट्स होते हैं और बाकी या फिर कैसे भी बहुत सारा डेटा है वो स्कैटर्ड है, मतलब ऐसे फैला हुआ है। तब उसका उसका यूज़ करके हम फ्यूचर प्राइसेस और फ्यूचर चीज़ों के बारे में, फ्यूचर जो एक्शंस हैं उनको प्रेडिक्ट कैसे करेंगे। ठीक है, तो दो चीज़ें हो सकती है, मतलब तीन चीज़ें हो सकती है। सबसे पहली है use hand drawn line linear graph, मतलब जो लीनियर ग्राफ है एक हाथ से एक लीनियर ग्राफ बनाया जाए। ठीक है, या फिर क्या हो सकता है कि लीनियर रिलेशनशिप मॉडल बनाया जाए, है ना, मतलब एक लीनियर रिलेशनशिप का एक मॉडल बनाया जाए, या फिर क्या हो सकता है एक लीनियर रिग्रेशन का मॉडल बनाया जाए। ठीक है, तो इसके बारे में देखते हैं आगे। ठीक है, फ्रॉम प्रीवियस मतलब पिछले चैप्टर्स में हमने देखा था लेक्चर्स में कि लीनियर ग्राफ में को हम किस तरीके से लिख सकते थे, y equals to A x plus b, है ना, जो हम लीनियर ग्राफ के जब चैप्टर में थे। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, y जो है, y क्या होता है, price we want to predict, जो भी हमें प्राइस प्रिडिक्ट करनी है वो होती है y। A क्या होता है, a स्लोप होता है, x जो है इनपुट वैल्यूज होती है और b जो है इंटरसेप्ट होता है। ठीक है, तो, तो आज के लिए बस इतना ही। Hope you got all the points in the lecture and still if you have any queries you can put it in the Q and A section. Thank you.